नमस्कार, वेब दुनिया न्यूज में आपका स्वागत है और नजर डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर। नीतीश कुमार चुने गए जेडीयू के नए अध्यक्ष। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को जेडीयू का राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन लिया गया। शरद यादव राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में बोलते बोलते भावुक हो गए थे और उनकी आंसू छलक पड़े थे। 3 बार जेडीयू अध्यक्ष रह चुके शरद यादव ने पहले ही साफ कर दिया था कि वे चौथी बार ये जिम्मेदारी नहीं संभालेंगे। शरद यादव ने कहा कि हमें जेडीयू का विस्तार करना है, हम इस्तीफा देने के बाद वापस नहीं लेते, हम उसी ताकत से काम करेंगे जैसे पहले करते थे और सक्रिय रहेंगे। जेडीयू में अपनी भूमिका के सवाल पर उन्होंने कहा कि यह तो पार्टी ही तय करेगी। यादव ने कहा कि हम कोई इस पार्टी के चलते देश की राजनीति में नहीं है, लोगों का प्रेम है, हम पहले भी थे और आगे भी रहेंगे। केरल के मंदिर में भीषण आग से 110 की मौत, 5 हिरासत में। केरल के कोल्लम जिले के पुत्तिलिंग मंदिर में रविवार सुबह 3 बजे के करीब भीषण आग लग गई। इस भीषण आग के चलते हुए हादसे में कम से कम 110 लोगों की मौत हो गई, जबकि 388 लोग घायल हो गए। आग लगने की घटना के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वहां का दौरा किया और हालत का जायजा लिया। इस हादसे की जांच का जिम्मा क्राइम ब्रांच को सौंपा गया है। बताया जाता है कि मंदिर में उत्सव के प्रथाओं की समाप्ति के बाद हुई आतिशबाजी की वजह से यह हादसा हुआ। 1.5 किलोमीटर की दूरी तक इस आग का असर रहा। मंदिर की छत पूरी तरह से जलकर खाक हो गई, साथ ही मंदिर का एक हिस्सा भी गिर गया। यहाँ 2 इमारतों के मलबे बिखरे थे, जिनमें कंबापुरा गोदाम शामिल है, जहां पटाखे और आतिशबाजी की चीजें रखी हुई थी। विस्फोट में ये इमारतें पूरी तरह जलकर खाक हो गई। आतिशबाजी से जुड़े कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है, जिसमें 5 लोगों ने आतिशबाजी की, उन्हें भी हिरासत में ले लिया गया। केरल के मुख्यमंत्री ओमन चांडी ने घोषणा की है कि मृतकों के परिवार को 10-10 लाख रुपए दिए जाएंगे और गंभीर रूप से घायलों को 2-2 लाख रुपए दिए जाएंगे। वहीं पीएम मोदी ने हादसे पर दुख व्यक्त करते हुए मरने वालों के परिजनों को 2-2 लाख रुपए और घायलों को 50-50 हजार रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया। आरएसएस प्रमुख ने कहा, दुनिया भर में गूंजना चाहिए भारत माता की जय। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने संगठन के सदस्यों का आह्वान किया कि वे भारत को विश्व नेता बनाने का संकल्प ले, जिससे कि समूचा विश्व भारत माता की जय कह सके। अहमदाबाद में भागवत ने संघ सदस्यों की सभा को संबोधित करते हुए कहा कि हमें अपने देश को विश्व नेता बनाने की दिशा में काम करना है और हमें ऐसा बनाना है कि समूची दुनिया कहे विश्व गुरु भारत माता की जय। और हमारा यह निजी संकल्प, सामूहिक संकल्प, हमारा एकमात्र संकल्प है। उन्होंने कहा कि हमें राष्ट्रवादी आदर्शों के जरिए समाज को एक करना है तथा अपने देश को विश्व नेता का दर्जा दिलाना है और हमें इसे ऐसा बनाना है कि समूचा विश्व भारत माता की जय कहे। भागवत ने कहा कि संघ के लिए केवल एक जय है और वह है भारत माता की जय।